मैं हूं रहूर और आप देखने हैं Mission Competition दोस्तों आज के जो वीडियो है काफी important होने वाला है क्योंकि यह science के top questions है जो आपके वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करो अच्छा लगे तो जवर्दस्ती नहीं है ठीक है और शेयर इसले करने को बोलता हूं कि भाई जब प्रसाद मिले ना तो प्रसाद बाट के खाना चाहिए अकेले खाने में पुन्य नहीं मिलता तो बाटो श है मध्य का अब तन का कोन ठीक है प्रकास का परतन का कारण ओतर दाई है औंत कोलशे इसे डिटेट कुछ नोट्स देख लें, आप देखें यहां, जब प्रकास की किरने एक परदर्सी माध्यम से गुजरती है, एक परदर्सी माध्यम यानि की प्लेन ग्लास लाइक मेरा ये चसमे का है, जो इससे कोई किरन जब गुजरेगी, तो क्यूंकि यहां पे कुछ भी अबजेक्ट ऐसा नहीं है, जिससे वो रिफ्लेक्ट हो सके है, ठीक है, बिल्कुल पारदर्सी है, तो आरपार निकल जाएगी, यहीं पर बोल रहा है, माध्यम से गुजरे अलग करने वाले तलपड़ा भी लंबा पाती होने पर बीना मुड़े सीधर निकल जाती है, ठीक टू, देखिए, आखों से कौन सी किर्णे नहीं देखी जा सकती है, आखों से भाई कौन सी किर्णे नहीं देखी जा सकती है, तो आखों से तीनों की तीनों ये किर्णे नहीं देखी जा सकती है, पराबैगनी किर्णे, गामा किर्णे और अवरक्त किर्णे ये तीनों की त नहीं देखी जा सकती आंगों से ठीक है चलिए इस यहां पर जो यह बताया जा रहा है देखिए अब इसका इसका होता है नहीं जाता है तो वहां पर यूज करते हो ना वह तो जो मसीन तो उसमें यूवी रेजी होता है अब देखिए नेक्स्ट है हमारा प्रकास वैदूत प्रभाव ठीक है यह जो है इसको उत्पन करने के लिए बैक्टिरिया गुनस्ट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है और गामा किर्णों का इसका खोज बैकुरल ने की थी ठीक है अब होप आप सब क्लेर हो गए होंगे चलिए नेक्स्ट कोस्टेन के बढ़ते हैं नेक्स्ट कोस्टेन हमारा स्नेल स्नेल का नियम किसे समद्धित है बाई बताइए तो स्नेल का नियम जो है समद्धित है और प्रकास के अपवरतन से स्नेल का नियम समद्धित है ठीक है चल है ठीक है ओके चलिए नेक्स कोशन के और बढ़ते हैं हमारा नेक्स कोशन है कोशन नमबर फॉर स्वेध प्रकास को विभिन रंगों में विभाजित होना क्या कहलाता है अगर कोई वाइट स्वेध प्रकास यह नहीं सफेद प्रकास है स्वेध प्रकास लाइक आपके घर में तो इसका correct answer है हमारा option number G, D, correct answer है option number D, which happen, ठीक है, क्या कहते है, which happen, चलिए, इस रेटर कुछ details भी देख ले, तो हमारा जो इस रेटर डीटेल है, यहाँ पर देखिए, स्वेध प्रकास, स्वेध प्रकास का विभिन रंगों में विभाजित होना, which happen का लाता है, सूरे का स्व अपवर्तन के बाद, ठीक है, प्रिज्म के आधार की और छुकने के साथ सथ विभिन रंगों को प्रकास में भी बाट देता है, इस प्रकार से प्राप्त रंगों के समों को विकर्ण यानिये स्पेक्ट्रम कहते हैं, ठीक है, और, यहाँ पे है, और स्वेध प्रकास को अविर्ति की काई क्या है, तो यह है, और प्रतिकाई मापनन और अविर्ति के SI मातरक के लिए हर्ड यानि H2 का प्रयोग किया जाता है, जर्मन भौति की सास्त्री, हैंरी हर्ड के नाम ही इस एक्यूपमेंट का नाम पर रहा है, हर्ड, ठीक है, इसकी संग्या मतलब इसको हर्ड कहा जाता है, और एक हर्ड का मतलब होता है, वह घटना जो पर सेकेंड में एक बार होती है, उसको एक हर्ड कहा जाता है, ठीक है, पहले इस इकाई को साइकिल प्रति सेकेंड यान CPS के नाम से जाना जाता था ठीक है? I hope आप सब को ये detail पसंद आया हो, चलिए next question को बढ़ते हैं, next question है question number 6 पराध्वनिक चाल मापने की काई क्या है? पराध्वनिक चाल मापने की काई क्या है? हमारा correct answer है option number C, Mac ओके, तो पराध्वनिक चाल मापने की काई है, उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं, Mac ठीक है? अब यहाँ देखिए, पराध्वनिक चाल मापने की काई को, Mac कहा जाता है, 19-वी सताबदी के महान भौतिक सास्त्र Innerst Mac, ठीक है? Innerst Mac, इन्हों ने ही gas, गती की सिधान्त का अध्यन किया था और इसके सम्मानत ठीक है? इसके सम्मानती समनार्थ इसके समनार्थ पराध्वनिक गती, Mac, संख्या की भी खोज इन्हों ने की थी ठीक है? चलिए, next question क्यों बढ़ते हैं next question हमारा, next question है question number 7, hall में ध्वनी की परती ध्वनी निरंतर नोने क्या कारण है? यानि कि hall में अगर आप कुछ बोलते हो, तो वो eco होता है गूजता है, इसका क्या reason है? क्या कारण है? तो इसका correct answer है हमारा option number A पराध्वनी, ठीक है? पराध्वनी के वज़े से ये hall में ध्वनी की परती ध्वनी निरंतर होते रहती है continuously ये eco होता रहता है ठीक है? चलिए, इसका हम details भी देख लें, चलिए तो यहाँ पर जो है, hall में ध्वनी की परती ध्वनी निरंतर होने है कारण ये है, पराध्वनी इसका कारण है ध्वनी का परवर्तन वी परकास के परवर्तन के, नियम के अनुसार होता है लेकिन ध्वनी का टरंग धैर जो है, अधिक होनेगा इसका परावर्तन, यानि reflection, बहुत बड़े पैमाने पे होता है, ठीक है? इसलिए बाद ये हमें वापस रिटेन आ के सुनाई देती है और यहीं इको होता ता ह मुले सेबंटी मी लिए इसे भी कम होनी चाहिए चलिए पॉप्शन नमबर एट ध्वनी की चाल सरवाधिक किस में होती है सबसे अधिक ध्वनी की चाल किस में होती है तो सबसे अधिक जो ध्वनी की चाल होती है वो होती है हमारा वायू की अपेक्षे लोहे में तो हवा में नहीं यह लोहा में या कठोर किसी वस्तु में इसकी चाल बहुत ज़्यादा होती है ठीक है चले इस रेटेट कुछ डिटेल देख लें तो ध्वनी की चाल सरवाधिक वायू के पेक्चा लोहे में होती है ध्वनी की तीवरता ठोस वस्तों में सबसे ज़्यादा होती है इसका मुख्य रीजन ये है कि ठोस में अनू द्रव और गैस ठ अधिक निकट होता है ठीक है जिस कारण ध्वनी तरंगे ठोस वस्तों में बहुत क्विकली जाती है ठीक है और रियल्टी में ध्वनी तरंगे वायू की तिलना में तुलना में इस पात यानि कि स्टील में 17 गुना अधिक क्विकली ये ट्रेवल करती है यह आप लोग ध्य और फेक्ट को औस्ट्रिया के बहुतिकी वेता गरिस्टीन जोन झातर न बत्ते आनुसार सुनने वाल कि या गति कारण किसी तरंग दोनी की तरंग या प्रकास तरंग क्या विड़ती बदली हुई परतीत होती है ऐसा feel होता है अर्थात जब तरंग के स्रोत और श्रोता यानि जहां से तरंग निकल रहा है वहां से और जो उसको रिसीव कर रहा है वहां तक इन दोनों के बीच की आप एक शिक गती इसी को हम लोग बोलते हैं डॉप्र प्रभाव ठीक है तो शुरोतों के तरंग क्या विर्थी बदली परतित होती है अविर्थी बदली परतित होने की घटना को ही डॉप्र प्रभाव कहा जाता है जैसे मैंने आपको बताया द्वनी प्रदूसन की यूनिट क्या है बहीं बताना ही हमें द्वनी प्रदूसन की जो यूनिट है वो है जी द्वनी प्रदूसन क्या यूनिट है बताए फट फट से तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो होगा option number 10 यानि की decibel द्वनी प्रदूसन की सबसे ज्यादा जो यू परह अवर्न का निक सकते हैं कि जहता है साउपने की बहुत बिधना सके और दोनों मापने तरंगे को स्रीमिया को कले प्रति गशिक में नगक करेकीन से और नो क्यों की परेट। किया जाता है डेसिबल में धहनी का जो तरंगो का जो करेक्ट कुछ है कि अनुत तरंगों के रूपमें धहनी किस रूप में यातरा करती है ठीक है चलिए कुछ हम डिटेल्स देख ले हां तो ध्वनी अनुधार तरंग के रूप में यात्रा करती है ध्वनी तरंगे अनुधार तरंगे होती है यह समझ जाए आप ठीक है और इसके अवर्ति वस्तूओं में कंपन होने से होता है लेकिन सब प्रकार कंपन ध्वनी नहीं करता है ठीक है यह विए आप समझ जाए कि हर्ट टाइप का जो है वाइब्रेशन वो साउंड से नहीं होता है जिन तरंग की अभरती लग हो बीस कंपन परती सेकेंड हो ठीक है तो उसको जो है 20,000 पर 30,000 के बीच में उसको बताया जाता है उसकी अनुभूती हमें अपने कानों के द्वारा होती है और उनके अनुभूती हमें कानों होती है और उन्हें ही हम सुन सकते हैं यहां पर भी बता दिया गया नोट्स में चलिए हमारा जो है आज का जो फाइनल कोश्चन है बहुत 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 इंट्रस्टिंग है पूरा देखो आखरी तक तब समझ में है क्यों मना जाता है मैं अभी आपको समझाता हूं चलो डिटेल देखने से खुछ हम तो यहां पर देखिए भारत की आजादी के समय पस्ची मंगाल के नादिया जिले को लेकर प्रसासनी गल्ती हुई थी और यह गल्ती किससे हुई थी भारत पाकिस्तान का जिन्हों ने बडाक उठे हाला कि बाद में इसे सुधार के ठीक किया गया और सुधार प्रतिकिरिया में कुछ वक्त लग गया नादिया जिले को भारत में सामिल करने भारत सरकार जो है 1991 से 18 अगस्त को जो है नादिया में जंडा फराने की जाज़त दे दी तभी से नादिया जिले में 18 अगस्त को स्वतंता दिवस मनाया जाता है ठीक है तो दोस्तों ये था आज का साइंस रेटेट कुछ कोश्चन और आपको हमने टेक केर बाबाई और गोडब्स योल